सच कहूं तो गेम्स की अपनी अलगी दुनिया है, हम इसे गलत नहीं ठारा सकते, हर किसी का इसे देखनी का अलग नजरिया होता है और ये पॉसिबल है कि दुनिया में शाओयांग जैसे बहुत से लोग हैं, जो घर से बाहर नहीं जा सकते जो बाहरी दुनिया को सिर्फ गेम्स की द्वारा देख सकते हैं, और ज्यादा लोगों को जान सकते हैं और अगर इस नजरिये से देखें, तो गेम्स तो बहुत काम की चीज़ हुई है ना